जैसी किष्णा मैं शिखा नाटानी पूसला से हमारा दूसरा प्रश्ण है साथ फेरों का वर्णैन कीजिए मैं अपने अनुभाव के अनुसार जो भी मैंने देखा, सुना और पढ़ा है अपने विचार प्रस्तुत कर रही हूं वैदिक परंपराओं के अनुसार साथ फेरे विवाह की इस्थिरता का मुख्य इस्थम्ब होते हैं विवाह के समय वर्वदू अगनी के समक्ष फेरे लेकर धुरुतारे को साक्षी मान कर दन, मन और आत्मा से एक पवित्र बंधन में बंध जाते हैं हर धर्म में विवाह को लेकर अलग-अलग मानने ताय होती हैं, मगर इन सब के पीछे का महत्व एक ही होता है और वो हैं कि दौनों ही एक दूसरे के प्रती समर्पित रहें और एक दूसरे का सम्मान करें हमारे मारवाडी समाज में इन साथ फेरों को विशेश विधी द्वारा संपन कराया जाता है प्रतम तीन फेरे तोरण की नीचे चौकी पर दूले राजा को खड़ा करके कन्या के मामा द्वारा अपनी भांजी को साथ लेकर किये जाते हैं और बाकी चार फेरे मंडब में पवित्र अगनी के चारो ओर लिये जाते हैं इसमें भी पहले दो फेरों में वधु आगे होती है और अंतिन दो फेरों में वर राजा आगे चलते हैं साथ वचन, सब्त पदी और अगनी की प्रदिक्षिणा चार ऐसा माना जाता है कि यह चार फेड़े अर्थ, धर्म, काम और मोख्ष के प्रतीक हैं इसका तात्पर्य है कि घर परिवार के कार्यों में नारी का नेत्रत्व रहेगा और उसके परामर्ष को महत्व दिया जाएगा एवं वर उसका अनुसरण करेगा और बाहर के कार्यों में वर नेत्रत्व करेगा और नारी उसकी अनुगामी नहीं होगी क्योंकि इन शेत्रों में वर का अनुभव अधिक होता है ये साथ फेरे इसी तरह वर वधु के आपसी सामंजिस को द्रड़ करते हैं इन साथ फेरों के साथ अन्य परंपराएं भी जुड़ी है जैसे पहले की समय में फेरों में कन्या सनान के बाद मामा कावल कुमार वरी पहनती थी इन श्वेत वस्त्रों के साथ कोई जेवर या श्रिंगार नहीं होता था इसके स्थान पर अब कन्या मामा के दिये गुलाबी वस्थर पहनती है कुछ बदलाव के साथ भावनाएं एवं रस्में वहीं है साथ फेरों से साथ जन्मों तक का साथ साथ फेरे केवल दो लोगों के बीच होते हैं साथ फेरे केवल दो लोगों के बीच होते हैं पर वो परिवारों के बीच प्रेम का बीच बहते हैं जीवन साती के साथ जीवन की हर पहेली सुलज़ानी है साथ फेरों की यही प्यारी सी कहानी है और अंत में अतीत के जरोंखों से कुछ पंक्तियां गुनगुनाना चाहूंगी जो शायद आप सबने भी सुनी होगी जब तक पूरे ना हो फेरे साथ तब तक दुलहिन नहीं दूला की